आज हम आपकी सामने लाने जा रहे हैं 14 अगस्त की रात का वो सच जिसे हर भारतिय जानना चाहेगा वो रात जिसने हिंदुस्तान का इतिहास, भुगोल, भविश्य और सोच को बदल दिया वो रात थी आजादी की रात दिल्ली में 14 अगस्त की शाम से ही जोरदार बारिस हो रही थी रात 9 बचते बचते राय सिना हिल्स पर करीब 5 लाख लोगों का हुजूम जमा हुआ था बारिश अब भी जारी थी रात को करीब 10 बचे सरदार पटेल, जवाहरलाल नहरू, डॉक्टर राजेंदर प्रशाद और माउंट बेटन वाइश्रोय हाउस पहुचे 14 अगस्त 1947 की रात 12 बचने में कुछ ही मिनिट बाकी थे तब पंडिक जवाहरलाल नहरू ने दो लाइने कहकर अपना प्रवचन शुरू किया चंद ही मिन्टों में 12 बजे और 15 अगस्त का ये दिन भारत के लिए खुशिया लेकर आया 190 सालों बाद ब्रिटिश हुकुमत से देश स्वतंत्र हुआ था लेकिन इन खुशियों के साथ उतना ही गम था क्योंकि भारत ने अपना 10,46,737 स्क्वेर किलोमीटर का पूरा विस्तार और करीब 8 करोड 15 लाख लोग एक ही रात में गवा दिये थे देश दो टुकडों में विबाजित हुआ था हिंदुस्तान और पाकिस्तान हिंदुस्तान यूही आजाद नहीं हुआ 15 अगस्त के बहुत पहले ही ब्रिटिश हुकूमत का अंध शुरू हो गया था महात्मा गांधी के जनांदोलन से देश में नई क्रांती की शुरूआत हुई थी तो एक और सुबास चंदरबोज की आजाद हिंद फोज ने अंग्रेजों का जीनाद दुश्वार कर रखा था उपर से दूसरे विश्वयुत के बाद ब्रिटिस सरकार में उतना दम भी नहीं था कि वो हिंदुस्तान पर अपसासन चला सके इसलिए माउंट बेटन को भारत का आखरी वाइसरोय बनाया गया था ताकि देश को आधिकारिक तरीके से स्वतंत्रता दी जा सके अंग्रेजों ने भारत को शुरुआत में 3 जून 1948 के दिन स्वतंत्र गोशित करने का नीड़े लिया था लेकिन मौम्मद अली जिहा ने पाकिस्तान नामक अलग मुल्क बनाने की ठान ली थी जिसके चलते देश में कई जगा पर सांप्रदाइक हिनसास शुरू हो गई बिगर्ती परिस्तित को देख अंग्रेज भारत को हो सके इतना जल्दी स्वतंत्र राष्ट गोशित करड़ेना चाहते थे क्योंकि अंग्रेजों को भी भारत को आखिरकार एक टुगडे में नहीं लेकिन दो टुगडे में विभाजित करना था स्वतंत्रता के लिए दिन 15 अगस्त ही क्यों चुना गया तो इसमें ऐसा है कि सिर्फ हम भारतिय ही शुप और अशुब में नहीं मानते थे बलकि अंग्रेज भी उतना ही मानते थे माउंट बैटन मानता था कि 15 अगस्त का दिन शुब है तो फिर रात बारा बजे के वक्त को ही क्यों तै किया गया तो इसके लिए भारतिय जोट्सियों का मानना था कि वो वक्त देश की स्वतंत्रता के लिए शुब है तै किया गया था कि पंडित नहरू को अपनी स्पीच रात बारा बजे से पहले ही समाप्त कर देनी है और रात बारा बजे स्चंखनात के साथ भारतिय लोकतंत्र की शुरुआत होगी। ठीक वैसा ही हुआ। 15 अगस की सुबह 8 बज कर 30 मिनिट पर पंडित नहरू और उनके कैबिनेट ने पद और गोपनियता की शपत ली। रात की लगतार बारिश के बाद सुबह आसमान बिलकुल साफ था। लोग बेसबरी से इंतिजार कर रहे थे आजाद भारत के तीरंगे को लहराते हुए अपनी आखों से देखने का। देश के तीरंगे को सबसे पहले जवाहरलाल नहरू ने रात को बारा बजे ही पार्लामेंट सेंटर हॉल में लहराया था। और दूसरी बार सुबह आठ बच कर तीस मिनिट पर भव्वे राष्ट द्वच को जनता के सामने ब्रिटिश राष्ट द्वच को उतार कर लहराया गया। देश वासियों की आखों में खुसी के आसु थे। आजादी के बाद 15 अगस्त के दिन ही एक साथ अंग्रेजों ने देश को नहीं छोड़ा। आजाद भारत के कुछ आला अफसर भी कुछ समय तक अंग्रेज ही रहे। 1500 ब्रिटिस सैनिकों की पहली टीम 17 अगस्त 1947 के दिन अपने देश रवाना हुई। तो आखरी टीम 27 अगस्त 1948 के दिन निकली। दोस्तो ताजूप की बात ये के लुटेरे अंग्रेज हमारे देश के अतिती बन के आये हो उस तरह से उन्हें बिदा किया गया। उनकी आखरी फोज ने जब मुंबई के बंदरगाह से बिदाई ली तब जियोज पंचम को बिदाई देने वाला गीत बेंट बाजा के साथ बजाया गया। आजादी से 190 साल पहले भी अमीर चंद और मीर जाफर ने रॉबर्ट क्लाइन का ऐसे ही सम्मान के साथ स्वागत किया था। और फिर क्या हुआ प्लासी का युद्ध और 190 साल की परतंतर था। फिर भी हम भारतिय नहीं सुत्रे अतिति देवभव के सुत्र को हमने आज भी नहीं छोड़ा। फिर वो अतिति वाकई देव दुल्य हो या हमें लूटने आया हो। दोस्तो आज के लिए इतना ही और देश की इस स्वतंतता की कहानी को ज्यादा से ज्यादा से ज्यादा से ज्यादा सेर करने की आपकी जिम्मेदारी है और इस वीडियो को हो सके इतने लाइक हो सके इतने कॉमेंट दीजिए और अगर आप नए है तो The Knowledge को चरू सब्सक्राइब करें और हमेशा खूस रहें जय हीन वंदे मात्रम